चलिए दोस्तों हेडिंग डाल लीजिए Amphioxus पार्ट टू। पार्ट वन के अंदर हमने डिस्कस किया था एम्फियोक्सिस के एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी के बारे में, इंटरनल मॉर्फोलॉजी के बारे में, उसके क्लासिफिकेशन के बारे में, उसके हैबिट एंड हैबिटेट के बारे में और उसकी बॉडी की स्ट्रक्चर और उसकी बॉडी की डिवीजन को भी हमने देखा था कि एम्फियोक्सिस की बॉडी को दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, एक होता है उसका टेल रीजन और एक होता है ट्रंक रीजन। ठीक है, टेल जो पीछे वाला जो रीजन है इसको हम टेल, इतना रीजन टेल में आएगा और बाकी जो आगे का पूरा रीजन जो है उसको हम बोलेंगे ट्रंक। ठीक है, अब हम डिस्कस करते हैं दोस्तों एम्फियोक्सिस के स्केलेटन सिस्टम के बारे में, क्योंकि पार्ट वन के अंदर हम इसकी जितने भी बेसिक एक्सटर्नल और इंटरनल मॉर्फोलॉजी होती है उसको हमने अच्छे से डिस्कस कर लिया है और एक लॉन्ग क्वेश्चन हमारा तैयार हो जाता है। अब हम देखते हैं दोस्तों स्केलेटन सिस्टम, ये पाँच नंबर में कई बार एग्जाम पेपर में या दो नंबर में कई बार पूछा जाता है। तो यहाँ पर इन तीनों डायग्राम्स की हेल्प से हम इसके स्केलेटन सिस्टम को अच्छे से समझेंगे। अब हम इस जैसे यहाँ पर एम्फियोक्सिस का हमने पार्ट टू बनाया है, इसी तरीके से हम इसकी जितनी भी फिजियोलॉजी है जैसे digestive system, reproductive system, nervous system, blood vascular system, respiratory system, sense organs, मतलब इसकी बॉडी में जितनी भी फिजियोलॉजी को कंप्लीट करने के लिए जितने भी सिस्टम बने हुए हैं उसके उप-, उसके सिस्टम के बेस पर part three, part four, part five, part six ऐसे आता रहेगा और हम चैनल के अंदर प्लेलिस्ट में ऐड करते रहेंगे। और अगर आपको पिछली वीडियो चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा, जैसे ही आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे आप वहां तक पहुंच जाएंगे। ठीक है, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको कंप्लीट प्लेलिस्ट भी मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्केलेटन सिस्टम ऑफ एम्फियोक्सिस। दोस्तों जिस तरह से हमारी ह्यूमन बॉडीज़ के अंदर स्केलेटन सिस्टम जो होता है वो दो तरह का होता है, एक होता है एंडोस्केलेटल सिस्टम, एक होता है एक्सोस्केलेटन सिस्टम। एक्सोस्केलेटन सिस्टम के अंदर क्या-क्या आते हैं, जैसे हमारी बॉडी के अंदर हेयर्स होते हैं, हेयर्स एक एक्सोस्केलेटल सिस्टम होता है, नेल्स यानी कि नाखून जो होता है वो भी एक्सोस्केलेटन सिस्टम के अंदर, और जितने भी गाय भैंस हैं उनके अंदर आपने सींग देखा होगा, हॉर्न्स देखा होगा, वो सब एक्सोस्केलेटल सिस्टम के अंदर आता है। और अब हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं एंडोस्केलेटल सिस्टम के बारे में। क्यों? क्योंकि एम्फियोक्सिस यानी कि ब्रैंकियोस्टोमा यानी कि लेंसियोलेट, इन ये तीनों एक ही एनिमल का नाम है। तो एम्फियोक्सिस या ब्रैंकियोस्टोमा इनके अंदर एंडोस्केलेटल सिस्टम ही पाया जाता है। ठीक है, और एक्सोस्केलेटल सिस्टम जो होता है एम्फियोक्सिस के अंदर एब्सेंट होता है। तो दूसरा पॉइंट अब यहाँ पर यह भी आता है कि ब्रैंकियोस्टोमा यानी कि जो एम्फियोक्सिस होता है इसके बॉडी के अंदर जो एंडोस्केलेटल सिस्टम होता है वो ह्यूमन की तरह नहीं होता। जैसे ह्यूमन में बोन्स की होते, बोन्स का बना हुआ पूरा एंडोस्केलेटल सिस्टम होता है जो कि उसको सपोर्ट प्रोवाइड कराता है, लोकोमोशन में हेल्प करता है, एक शेप प्रोवाइड कराता है। बट इनके अंदर एंडोस्केलेटल सिस्टम के नाम पर या उसकी जगह कुछ सपोर्टिंग स्ट्रक्चर्स पाई जाती हैं जिसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप ये कंप्लीटली नहीं कह सकते कि इनकी बॉडी के अंदर बोन्स लाइक स्ट्रक्चर, बोन्स की बना हुआ स्केलेटल सिस्टम पाया जाता है, ऐसा कुछ नहीं होता। बट आपको इतना नोट करना पड़ेगा कि कुछ सपोर्टिंग स्ट्रक्चर हैं जो इसकी बॉडी को सपोर्ट करती हैं, जो इसकी बॉडी को एक डेफिनेट शेप प्रोवाइड कराती हैं, जिसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब आपको I think आपका बेसिक एकदम क्लियर हो गया होगा, इसलिए अब मैं स्टार्ट करता हूँ। दोस्तों हेडिंग डाल लीजिए स्केलेटन सिस्टम और नोट कीजिए exoskeletal system is absent in Branchiostoma यानी कि एम्फियोक्सिस यानी कि लेंसियोलेट। ठीक है, दो नाम फेमस है इसके, एक तो एम्फियोक्सिस और एक होता है ब्रैंकियोस्टोमा।
एंडोस्केलेटल सिस्टम इंक्लूड, जैसा कि एक बार फिर से मैं रिपीट करना चाहूँगा, एंडोस्केलेटल सिस्टम इसमें हड्डियों का यानी कि बोन्स का नहीं बना होता। उसके अंदर क्या क्या इंक्लूड रहता है? Notochord, gelatinous rod and plates and fin ray boxes. जैसे कि हमने इसकी एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी या इंटरनल मॉर्फोलॉजी में हम बात करें तो एम्फियोक्सिस को ब्लूप्रिंट्स कहा जाता है कॉर्डेटा का। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये कॉर्डेटा के तीनों जो तीन चार जो मोर इंपॉर्टेंट फंडामेंटल फीचर्स हैं उनको ये शो करता है। जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, नोटोकॉर्ड की लोकेशन या पोजीशन क्या है। अभी थियोरेटिकली नोट करने से पहले हम इसको प्रैक्टिकली ऑब्जर्व करते हैं। दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे ऊपर की तरफ गया हुआ है डोर्सल नर्व कॉर्ड। क्या गया हुआ है? Dorsal nerve cord. नीचे की तरफ आप देखेंगे ये एलिमेंट्री कैनाल गया हुआ है। तो इन दोनों के बीच में डोर्सल नर्व कॉर्ड और एलिमेंट्री कैनाल के बीच में ये जो टेल रीजन से यानी कि पोस्टीरियर रीजन से एंटीरियर रीजन तक एकदम रोस्ट्रम तक गई हुई जो रोड आपको दिखाई दे रही है, इसी को बोलते हैं दोस्तों नोटोकॉर्ड। और ये कॉर्डेटा जितने भी कॉर्डेट एनिमल है जीवन की किसी न किसी स्टेज में इस, इस लक्षण को, इस, इस ये जो रोड पाई जाती है इसको जरूर शो करते हैं। तो यहाँ पर एम्फियोक्सिस के अंदर हम नोटोकॉर्ड की बात करें, ये पूरा इसकी बॉडी में एंटीरियर से पोस्टीरियर तक के पूरा सपोर्ट प्रोवाइड करता है। उसके बाद आप यहाँ पर नोट करेंगे, आप हेडिंग डाल लीजिए notochord in Amphioxus. The notochord of Amphioxus is extending the whole length of the body. कहाँ पर एक्सटेंड करता है? पूरी कंप्लीट बॉडी में, along the dors-, mid dorsal line just below the central nervous system. यानी कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम यानी कि जो नर्व कॉर्ड होता है उसके जस्ट नीचे की तरफ लाई करता है और एलिमेंट्री कैनाल के ऊपर लाई करता है। इतनी बात आपको क्लियर रखना होगा कि नोटोकॉर्ड इन दोनों के बीच में पाई जाती है। आगे बढ़ते हैं। The notochord consist of a single longitudinal rows of cells. The rows of cells is enclosed by a thin elastic membrane surrounded by a thick layer of fibrous connective tissue called notochord sheath. दोस्तों जैसे कि आप इस यहाँ पर नोटोकॉर्ड की ट्रांसवर्स सेक्शन और लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन का डायग्राम भी आप देख सकते हैं। ये है नोटोकॉर्ड के ट्रांसवर्स सेक्शन का डायग्राम, ठीक है, इसका टीएस सेक्शन लिया गया है और यहाँ पर उसी नोटोकॉर्ड का लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन का डायग्राम लिया गया है, जिसके अंदर आप देख सकते हैं ये है मसल फाइबर, ये है ऊपर की तरफ नर्व कॉर्ड, ठीक है। ये यहाँ पर आप जो देख रहे हैं इसको बोलेंगे डोर्सल कैनाल, ये जो आपको बीच में खाली स्थान दिखाई दे रहा है, और ये वेंट्रल कैनाल, ठीक है, और ये नीचे की तरफ फेरिंग्स। यहाँ पर आप देखेंगे ये है इलास्टिक में इलास्टिक इंटरना, यह है डोर्सल, डोर्सल कैनाल, जिस इसी की बात कर रहे हैं हम। यहाँ पर ये लॉन्गिट्यूडनली दिखाया गया है इसलिए कंप्लीट आपको दिखाई दे रहा है। ये देख सकते हैं ये जो रीजन है यहाँ पर रीजन है, देख सकते हैं डोर्सल कैनाल, और ये बीच बीच में होमोजीनियस प्लेट और फाइबर प्लेट्स, दो तरह की प्लेट्स आपको दिखाई देंगी, homogeneous plate and fibre plates. ये वेंट्रल कैनाल और ये फाइब्रस सिथ पाया जाता है। तो ये है नोटोकॉर्ड का ट्रांसवर्स सेक्शन और लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन।
तो नोटोकॉर्ड के बारे में आपको इतना लिखना है और साथ में आपको ये भी बताना होगा कि आखिर ये फंक्शन क्या करता है। तो एटलीस्ट आपको दो फंक्शन लिखना होगा, जैसे कि यहाँ पर नोट कर सकते हैं, its main function to give a support. ये जो है नोटोकॉर्ड जो होता है इनकी बॉडी में सपोर्ट प्रोवाइड करता है to the body and maintain its shape, इसकी इसकी शेप को भी मेंटेन करता है। It permit slight bending movement of the body. Notochord जो होता है ये स्लाइट मूवमेंट, इसकी जो बॉडी है उसकी, उसको बेंडिंग मूवमेंट प्रोवाइड करता है, स्लाइट बेंडिंग मूवमेंट, यानी कि इसको स्विमिंग करने में भी हेल्प करता है। जैसे ये, जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियोस के अंदर एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी के अंदर बताया कि कैसे ये स्विमिंग करते हैं, उसका प्रोसीजर भी आपको बताया था, उसी तरीके से ये जो नोटोकॉर्ड है इनको स्विमिंग में हेल्प करता है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा पॉइंट, दूसरा जो स्ट्रक्चर आता है इनके एंडोस्केलेटन सिस्टम के अंदर वो है जिलेटिनियस रोड्स एंड प्लेट्स। दोस्तों the gelatinous rods give support of the bars of the pharynx. जो फेरिंग्स के जो बार्स होते हैं उनको सपोर्ट प्रोवाइड करता है कौन? Gelatinous rod. And oral cirri and fibre anterior edge of the oral hood, the rods and plates are formed by the elastic fibres. जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे ओरल सीरी, ये जो देख रहे हैं इसको, इसी को जो जो बक्कल सीरी लिखा हुआ है इसी को हम ओरल सीरी, सीरी भी बोलते हैं, ठीक है, जो कि ओरल हुड में कई सारे टेंटिकल्स, इनकी संख्या लगभग 19 से 20 तक हो सकती है, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे इस पूरी कंप्लीट इलास्टिक इंटरना बना रहे हैं, ये जिलेटिनियस की बनी होती है, ठीक है, जिलेटिनियस से बन, मिलकर बनी होती है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। The rod and plate are formed, जो रोड और प्लेट है are formed by the elastic fibre, जो कि एक इलास्टिक फाइबर्स बनाते हैं, ठीक है। तो ये है नोटोकॉर्ड इन एम्फियोक्सिस, यह है gelatinous rod in plate. Diagram आप यहाँ पर, ये डायग्राम इतना इंपॉर्टेंट नहीं है इस, इस वीडियो के लिए। जैसे फॉर एग्जांपल मैं स्केलेटन सिस्टम हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो आप ये दो डायग्राम आप नोट कर सकते हैं। ये जो डायग्राम है ये सिर्फ आपको समझाने के लिए लोकेशन क्या है, पोजीशन क्या है, जैसे मैंने बक्कल सीरी बोला, नोटोकॉर्ड की पोजीशन, ये सब जो है इसलिए बनाया गया था ताकि नोटोकॉर्ड की पोजीशन बता सकें और बक्कल सीरी, ओरल हुड या ओरल सीरी के बारे में बता सकें। बाकी ये दोनों डायग्राम जो है ये स्केलेटन सिस्टम के अंदर बनेंगे। चलिए इसको फटाफट नोट कीजिए।
दोस्तों एम्फियोक्सिस गीली रेतीली मिट्टी में बिल बनाकर रहता है और यह अपने बॉडी का एंटीरियर पार्ट रेत से बाहर रखता है। दोस्तों एम्फियोक्सिस की बॉडी में फिन्स पाए जाते हैं जिसकी हेल्प से यह वाटर में स्विमिंग करता है। दोस्तों इसकी बॉडी वाइट कलर की होती है, इसको हम लेंसियोलेट और बैंकियोस्टोमा के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों एम्फियोक्सिस को हम कोर्डेटा का ब्लूप्रिंट्स भी बोलते हैं क्योंकि ये कोर्डेटा के थ्री फंडामेंटल मेन फीचर्स को शो करता है, जैसे कि इसकी बॉडी में डोर्सल नर्व कॉर्ड पाई जाती है, इसकी बॉडी में नोटोकॉर्ड भी प्रेजेंट होती है और इसकी बॉडी के अंदर फेरेंजियल गिल स्लिट्स भी प्रेजेंट होते हैं, जिसकी वजह से यह कोर्डेटा के तीनों मेन फीचर्स को शो करता है। दोस्तों एम्फियोक्सिस को हम लेंसियोलेट के नाम से भी जानते हैं।
फ्रेंड्स फाइनली एम्फियोक्सिस के स्केलेटन सिस्टम में जो लास्ट सपोर्टिंग स्ट्रक्चर बचा हुआ है नंबर थर्ड, वो है फिनरे बॉक्सेस।
दोस्तों अगर आप इसकी बॉडी का, एम्फियोक्सिस के बॉडी का जो पोस्टीरियर एंड देखें, ठीक है, क्योंकि हम यहाँ पर इसकी बॉडी को दो तरीके से भी देख सकते हैं, एक एंटीरियर एंड यानी कि आगे वाला भाग जहाँ पर माउथ है, रोस्ट्रम है, एक होगा इसका पोस्टीरियर एंड यानी कि पीछे वाला भाग। तो इसकी पोस्टीरियर एंड पर आपको दिखाई देंगे caudal fin, dorsal fin, ventral fin. ये जो फिन्स होते हैं दोस्तों इनको स्विमिंग में हेल्प करते हैं। तो इनके अंदर भी तो कोई सपोर्टिंग स्ट्रक्चर प्रेजेंट होगा, तो उसी के बारे में बात हो रही है। वो जो सपोर्टिंग स्ट्रक्चर है, they give support to the dorsal and ventral fin. ये जो डोर्सल फिन है और ये जो वेंट्रल फिन है, इसको जो है ये सपोर्ट प्रोवाइड करता है। And they contain gelatinous matter, इनके अंदर जिलेटिनियस मैटर प्रेजेंट होता है। And thick connective tissue covering, और जो है थिक यानी कि मोटे कनेक्टिव टिश्यू का एक कवरिंग होता है जिसकी हेल्प से ये सपोर्ट होता है, ठीक है। और ये इन फिन्स की हेल्प से ये स्विमिंग करते हैं फिश, क्योंकि इनकी बॉडी आपने देखा लगभग फिश लाइक होती है अभी। तो उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।